हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के Q4 नंबर्स के बारे में। और नंबर्स एक ही बात आपको कह सकता हूं कि अगर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नंबर्स पेश किए जाते हैं तो वो इस बार BHEL के निकल के आए। नंबर्स बहुत ज़्यादा दमदार निकल के आए, प्लस जिसकी कोई भी एक्सपेक्टेशन नहीं कर रहा था डिविडेंड, उसका भी अनाउंसमेंट कर दिया गया है। तो इस वीडियो में बात करेंगे BHEL के नंबर्स के बारे में, किस प्रकार के नंबर्स निकल के आए एंड आगे की क्या स्ट्रैटेजी रहने वाली है BHEL के अंदर, यहाँ पर आपको क्या खरीदारी करके चलनी है और मंडे को क्या अपर सर्किट की तरफ बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि नंबर्स आप खुद देखने के बाद बोलेंगे कि बहुत बड़ी तेजी BHEL में अब होती हुई देखने को मिलेगी ऐसे शानदार नंबर्स के बाद। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स देखिए, BHEL ने आज अपने नंबर्स पेश कर दिए हैं और यहाँ पे नंबर्स पे हम आ चुके हैं और बात करेंगे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल नंबर्स की। जो भी फिगर है वो सब करोड़ में, तो ऐसा सच कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। अब सबसे पहले बात करते हैं कंपनी की, यहाँ पे आ, कितना आपको टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आता हुआ देखने को मिला है। तो दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू था पिछले साल वो करीबन 7,170 करोड़ था। 7,170 करोड़ दोस्तों कंपनी का यहाँ पे पिछले साल तक रेवेन्यू था, जो इस साल बढ़ के अगर आप देखेंगे तो 8061 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला। 7,170 करोड़ से बढ़ के कंपनी का जो यहाँ पे रेवेन्यू है वो आपको 8,061 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। और जो पिछले क्वार्टर में करीबन 5,135 करोड़ का कंपनी का यहाँ पे रेवेन्यू था वो बढ़ के 8061 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। सो यहाँ पर एक बात आपको साफ साफ समझ में आ रही होगी कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो both in terms Y O Y plus Q on Q फिर कहूँ एंड क्यू ऑन क्यू दोनों में दोस्तों यहाँ पर आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है। दोनों में अगर आप देखेंगे तो कंपनी का जो यहाँ पर रेवेन्यू है वो आपको इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। अब बात करें टोटल इनकम के बारे में तो टोटल इनकम पिछले साल तक देखिए 7,245 करोड़ पे आती हुई देखने को मिली थी। 7,245 करोड़ पे दोस्तों कंपनी ने अपनी यहाँ पे टोटल इनकम पेश करी थी, जो इस साल बढ़ के करीबन 8181 करोड़ पे आती हुई देखने को मिली है, यानी 8,180 करोड़ के आसपास कंपनी के यहाँ पे टोटल इनकम आती हुई देखने को मिली है, यानी यहाँ पर भी बढ़ोतरी हो रही है वाई ओ वाई। बात करें क्यू वन क्यू की तो क्यू वन क्यू में पिछले क्वार्टर तक 5,219 करोड़ का दोस्तों कंपनी ने टोटल इनकम पेश किया था, जो बढ़ के 8181 करोड़ हो चुकी है। तो यहाँ पे कंपनी के नंबर्स में आपको एक बात साफ साफ नजर आएगी कि कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत मैसिव जंप दिखाया है एंड वाई ओ वाई में भी कंपनी ने एक अच्छा खासा 900 करोड़ के आसपास का जंप काफ़ी शानदार तरीके से दिखा दिया है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट फिगर के बारे में, वो होता है प्रॉफिट एंड लॉस का। तो देखिए बात करते हैं net profit slash loss for the period, कितना देखिए कंपनी का यहाँ पे नेट प्रॉफिट और लॉस आपको आता हुआ देखने को मिला है। सो कंपनी ने फ्रेंड्स पिछले साल तक घाटे में चल रही थी, कंपनी ने करीबन 1036 करोड़ का घाटा पेश किया था। 1036 करोड़ रुपीस का कंपनी के द्वारा लॉस पोस्ट किया गया था पिछले साल तक। और इस साल जो लॉस था वो तो गया ही गया है, लेकिन जो प्रॉफिट है उसका फिगर अपने आप में बढ़ गया है। 1036 करोड़ के लॉस से कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है 912 करोड़ के। बिल्कुल सही सुना है आपने, 912 करोड़ का मुनाफा दोस्तों कंपनी के द्वारा पेश किया गया है। 912 करोड़ का मुनाफा कोई नहीं सोच सकता था, ये सही बात है, और वही दोस्तों इस बार कंपनी ने पेश किया है। एक हज़ार छत्तीस करोड़ से बढ़ के जो एक हज़ार छत्तीस करोड़ से दोस्तों यहाँ पे जो कंपनी का लॉस था वो घट के आपको कुछ खत्म तो होता हुआ देखने को मिला ही मिला, लेकिन वहाँ से कंपनी 912 करोड़ के प्रॉफिट में आ गई। यानी कंपनी दोस्तों घाटे से मुनाफे में, लॉस टू प्रॉफिट आपको आती हुई देखने को मिल गई है। लॉस टू प्रॉफिट में दोस्तों यहाँ पे कंपनी तब्दील हो गई है, जो अपने आप में कह सकते हैं कि बहुत बढ़िया बात है। कंपनी यहाँ पे घाटे से मुनाफे में आपको आती हुई देखने को मिल गई है और बाजार की एक्सपेक्टेशन भी यही थी। मैंने आपको पहले भी कहा था कि इनके लिए कोविड का जो टाइम है वो थोड़ा सा ख़राब है, वहाँ पर थोड़ा सा देखिए आपको पेन देखने को मिल सकता है, बट जैसे जैसे वो टाइम निकलेगा कंपनी बढ़िया करती रहेगी। अब बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो कंपनी ने पिछले क्वार्टर में करीबन 27 करोड़ का मुनाफा पेश किया था। मात्र 27 करोड़ का मुनाफा बढ़ आपको इस बार देखेंगे तो बढ़ के 912 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। यानी कंपनी ने अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो वाई वाई प्रॉफिट में एक मैसिव जंप है, तो क्यू ऑन क्यू भी बहुत बड़ा मैसिव जंप है। कंपनी का प्रॉफिट आप देखिए कितनी तेज़ी से इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। दिक्कत मार्केट में यही कि सरकारी कंपनीज पे ज़्यादा लोग बेट लगाने को तैयार नहीं रहते हैं, या फिर देखिए पैसा बन नहीं पाता है, इसमें भी कोई दोहराई नहीं है। बट जिस प्रकार के नंबर्स अब आपको ये कंपनीज पेश करती हुई नजर आ रही है, अनडाउटेडली देखिए यहाँ पर सलाह तो यही रहेगी कि आपको अपनी नज़र रखनी चाहिए खरीदारी के लिए। अब बात करते हैं अर्निंग पर शेयर के बारे में, ईपीएस। दोस्तों कंपनी का ईपीएस जो पिछले साल तक करीबन 2.97 नेगेटिव में चल रहा था वो 2.62 के पॉजिटिव में आता हुआ देखने को मिल चुका है। एंड 0.08 का जो कंपनी ने यहाँ पे पिछले क्वार्टर में ईपीएस पोस्ट किया था वो 2.62। याद रखिएगा जिस भी कंपनी का ईपीएस बढ़ रहा है, अर्निंग पर शेयर बढ़ने का मतलब ही है कि कंपनी के अंदर ग्रोथ हो रही है, तभी आपको देखिए एक शेयर पे कमाई बढ़ रही है। पहले तो एक शेयर पे अगर आप देखेंगे तो 2.97 रुपीज़ का आपको लॉस हो रहा था, अब अगर आप देखेंगे तो ईपीएस 2.62 पॉजिटिव में आ चुका है। तो यानी ईपीएस में कितना तेज़ी से आपको बढ़ोतरी आती हुई देखने को मिल रही है। और आने वाले क्वार्टर्स में देखिए ऐसे नंबर्स अगर कंपनी पेश करती जाएगी तो ईपीएस भी बढ़ता रहेगा, और ईपीएस बढ़ने का मतलब है कि कंपनी की हेल्दी ग्रोथ होती हुई नजर आ रही है, प्लस आपको नज़र रखनी चाहिए, ये साफ साफ बात निकल के आती है। एंड आई थिंक ये नंबर्स के बाद मार्केट में भी इसके ऊपर अब जो आपको लगातार ट्रेंड एक नेगेटिव सा बनता हुआ देखने को मिल रहा था, अनडाउटेडली फ्राइडे को भी स्टॉक ने बहुत बढ़िया किया, बट मुझे लगता है कि अब मंडे को डेफिनेटली स्टॉक के ऊपर वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। लेकिन अभी भी रिजल्ट्स खत्म नहीं हुए। अब बात करते हैं डिविडेंड के बारे में। कंपनी ने जो फाइलिंग की थी उसमें कुछ भी डिविडेंड के बारे में बताया नहीं गया था, लेकिन अगर कंपनी मुनाफा पोस्ट कर रही है तो डेफिनेटली अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड तो देगी देगी, और कंपनी ने डिविडेंड पेश कर दिया है। कितने का डिविडेंड पेश किया है चलिए इसके ऊपर नज़र डाल लेते हैं।
देखिए the board has recommended a final dividend at the rate twenty percent twenty percent का ही डिविडेंड पेश किया है करीबन चालीस पैसे का। चालीस पैसे प्रति शेयर आपको डिविडेंड मिलता हुआ देखने को मिलेगा, ये कंपनी ने क्या दिया है। Final dividend if declared by the annual general meeting shall be paid dispatch within thirty days. तो तीस दिन के अंदर अंदर जब एजीएम हो जाएगी तो आपको जो आपका डिविडेंड है वो पेश कर मिल जाएगा, ये कंपनी ने साफ साफ कह दिया है। अब चालीस पैसे का मिले, उससे ज़्यादा का मिले, देखिए उसको वो मैटर नहीं करता है। सबसे पहले तो कंपनी ने डिविडेंड दिया जिसके बारे में कंपनी ने पहले कुछ भी नहीं कहा था। ट्वेंटी परसेंट ही है, ज़्यादा नहीं है, बट ठीक है, जो भी आपको आता हुआ देखने को मिला है। इंपॉर्टेंट ये है कि नंबर्स बढ़िया आने चाहिए और कंपनी के जो नंबर्स निकल के आए वो अनडाउटेडली मैसिव है, बहुत बढ़िया है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। सो अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे मंडे के टारगेट्स के बारे में। सो फ्रेंड्स, BHEL बहुत बढ़िया करता हुआ देखने को मिला था। फ्राइडे के सेशन में ऑलमोस्ट चार रुपये बढ़ गया। मार्केट को अंदाजा था कि नंबर्स बहुत बढ़िया निकल के आएंगे और वही निकल के आए। लास्ट एक महीने में स्टॉक ने अनडाउटेडली यहाँ पे एक परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। छः महीने में स्टॉक ऑलमोस्ट आपको ग्यारह परसेंट गिरता हुआ देखने को मिला है और साल की शुरुआत से करीबन स्टॉक में बारह परसेंट के नेगेटिव ट्रेंड आता हुआ देखने को मिला है। बट I think अब जब नंबर्स निकल के आए और नंबर्स जब दमदार निकल के आए तो डेफिनेटली आपको अपनी नज़र रखनी चाहिए। देखिए कंपनी धीरे धीरे करके बढ़िया करती हुई नजर आएगी और धीरे धीरे करके दोस्तों कंपनी के नंबर्स भी आपको बढ़िया होते हुए देखने को मिल रहे हैं। ऐसे नंबर जो निकल के आए अनडाउटेडली मार्केट इसको ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि देखिए गिराता हुआ देखने को मिलेगा। मार्केट में एक पॉजिटिव सेंटिमेंट ही होना चाहिए बिकॉज नंबर्स ऐसे पेश करना बहुत मुश्किल होता है। और जब ये स्टॉक 47 48 रुपीज़ के आसपास चल रहा था तब इस पर मैंने वीडियो बनाया था और आपको कहा था कि इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। अब उस समय मैंने खरीदारी करने की राय बिल्कुल नहीं दी थी, तो डेफिनेटली वो सही बात है क्योंकि नंबर्स पता नहीं थे किस प्रकार के निकल के आएंगे। बट अब मुझे लगता है कि अगर आपको ये मौका मिले पचास रुपये के आसपास लेने का तो आँख बंद करके ले लेना है, स्टॉक को होल्ड करना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है, थोड़ा सा टाइम देना है। यहाँ पे स्टॉक बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा। याद रखिए अगर आप बड़े इन्वेस्टर बनना चाहते हैं या फिर कहूँ कि आपको इन्वेस्टमेंट की राह पकड़नी है तो आप सिर्फ नंबर्स को देखिए कंपनी के। जब भी क्वार्टर के अर्निंग्स निकल के आए उसको बारीकी से समझिए। अगर ईपीएस बढ़ रहा है तो इसका मतलब कंपनी बढ़िया कर रही है, कंपनी का प्रॉफिट किस प्रकार आ रहा है वो भी आपको जानना ज़रूरी है। और आई थिंक ये जो नंबर्स पेश किए हैं ये दिखाता है कि हाँ ग्रोथ फिर से आपको आती हुई देखने को मिलेगी BHEL के अंदर, कंपनी फिर से बढ़िया करती हुई नजर आएगी। जस्ट एक थोड़ा सा टाइम था, टाइम पीरियड था कोविड का जहाँ पे नंबर्स लगातार ख़राब निकल के आ रहे थे, बट अब मुझे लगता है कि BHEL जो है वो यहाँ से काफ़ी बढ़िया करनी चाहिए। आई थिंक मंडे को फिफ्टी फाइव रुपीज़ का लेवल दिख सकता है। फिफ्टी फाइव रुपीज़ का लेवल क्यों बोल रहा हूँ? बिकॉज स्टॉक ने बहुत बड़ी तेज़ी दिखा दी थी फ्राइडे के सेशन में, तो अगर वो तेज़ी यहाँ पर स्टॉक ने आ, मुझे लगता है कि पहले दिखा दिया अगर नंबर से तो हो सकता है कि और ज़्यादा यहाँ पर आपको फिफ्टी फाइव फिफ्टी सिक्स तक जाता हुआ देखने को मिले। बट नेगेटिव मुझे लगता है कि यानी स्टॉक को गिरना बहुत मुश्किल है, बिकॉज अगर ऐसे नंबर्स पे ये मार्केट स्टॉक को बढ़ने नहीं दे रहा है तो फिर कैसे नंबर्स पे बढ़ेगा ये किसी को नहीं पता है। तो मेरी सलाह तो यही कि BHEL के अंदर अगर आपको मौका मिले तो इन्वेस्टमेंट पर्पज़ के लिए बहुत सही दिखता है, वापस से अक्यूमुलेट के बारे में सोच सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। ज़रूर बताइएगा अपना पॉइंट ऑफ व्यू कि आपको क्या लगता है नंबर्स किस प्रकार है। Thank you friends for watching this video.